जीवन में ऐसी कोई भी घटना होती नहीं जो आपको प्रभावित कर सके, जो आपको दुखी पहुंचा सके। उस घटना को अगर आपने स्वीकार कर लिया तो, मगर विरोध कर लिया तो हर कोई घटना आपको दुखी कर सकती है। इसलिए व्याख्या आप क्या करते हैं उससे आप सुखी या दुखी होंगे। घटना आपके जीवन में क्या घटती है उससे आप दुखी या सुखी नहीं होती। इस सत्य को अच्छे से समझ लेना है। आपको कहते हैं कि समग्र स्वीकार करना है जो कुछ भी आपके जीवन में घटे, तो आप तुरंत ही कहेंगे गुरुजी मैं स्वीकार कर नहीं पाता हूँ इस चीज़ को, तो आप समझे नहीं। समग्र स्वीकार का ये अर्थ यह है कि आप उस घटना को भी स्वीकार करेंगे और उस घटना के कारण जो आपके मन में प्रभाव पड़ गया उस प्रभाव को भी स्वीकारेंगे। स्वीकार आप कर नहीं पाते हो तो इस बात को भी स्वीकार कर लेना है। बाहर की घटना को भी स्वीकार करना है, भीतर आपके भीतर जो दुख उत्पन्न हो रहा है उस घटना के कारण उस दुख को भी स्वीकार कर लेना है। स्वीकार करने का अर्थ ये नहीं कि बाहर की घटना को तो स्वीकार करना है और उस घटना के कारण आपके मन में जो असर पहुंचा उसको अस्वीकार करना है, ये नहीं है। घटना दो घटना है, एक बाहर की घटना है, एक भीतर की घटना है। समग्र स्वीकार का अर्थ है दोनों घटना को एक साथ स्वीकारना। तो समग्र स्वीकार को आप जानेंगे तो आप ये नहीं कहेंगे मैं स्वीकार कर नहीं पाता। स्वीकार नहीं कर पाने को भी आप स्वीकार करेंगे। फिर मन का जो चालबाजपन है वो ये कहेगा हाँ गुरुजी मैं तो स्वीकार कर लूँगा तो होगा ना, और आप उस क्षण के लिए स्वीकार करेंगे और कोने से देखेंगे कि स्वीकार करने से मुझे कुछ लाभ हुआ कि नहीं हुआ। फिर आप कहेंगे कि गुरुजी मुझे तो हुआ नहीं कुछ लाभ, तो फिर भी आपने स्वीकार भाव को समझा नहीं। स्वीकार भाव का तो ये अर्थ था कि आपको कुछ नहीं हुआ तो उस ना कुछ होने को भी स्वीकार करना है। इसमें तो मांग आएगा ही नहीं, स्वीकार में कभी भी मांग नहीं आता है। आपको नहीं हुआ तो नहीं होने का भी स्वीकार करना है। तो जीवन में निरंतर स्मरण करने का जो सार शब्द है स्वीकार भाव, इसको अच्छे से समझने के लिए आप इस वीडियो, वीडियो को पूरा सुन ले, बीच में ही आप मत जाएं, क्योंकि जितना वीडियो आगे चलता जाएगा उतना आप इस विज्ञान को, इस रहस्य को खोलता जाएगा। कोई मित्र प्रश्न पूछ रहे थे कि आजकल अध्यात्म के नाम पे सार शब्द का बहुत तहलका मच रहा है, तो क्या आप बताएंगे कि ध्यान साधना में ऐसा कोई एक शब्द क्या हो सकता है जिसको हम निरंतर स्मरण रखने के कारण हमको कुछ लाभ हो जाए? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि साधना में अगर किसी एक बात को हम लगातार स्मरण कर सकें तो वो बात हमको साधना में जोड़ के हमको रखने में सहयोग करेगी, नहीं तो हम भूल भूल जाएंगे। और जब हम ध्यान करने के लिए बैठेंगे या प्रवचन सुनने लगेंगे तब वो बात याद आएगी, और उसी के बारे में अगर प्रवचन हो तो फिर हम भूल जाएंगे और इसके कारण हमारा जो साधना है उसमें तीव्रता नहीं आएगी। तो साधना में तीव्रता लाने के लिए किसी ऐसा एक बात को, एक अंडरस्टैंडिंग को निरंतर स्मरण करना अच्छा होगा। और साधना में परंपरागत रूप से इस तरह की बहुत व्यवस्था लागू होती है, जैसे नाम जप इत्यादि होते हैं, जप करते हैं लोग ताकि लगातार हमको उस शब्द के साथ जुड़ाव होता रहे और हम भटक ना जाए। तो वो बात क्या हो सकती है उसके बारे में हम बात करेंगे। वो बात होता है, सबसे महत्वपूर्ण बात जो ध्यान करने योग्य है, स्मरण करने योग्य है, वो होता है स्वीकार का भाव। आपको हर पल स्वीकार का भाव स्वीकार करना है हर चीज़ को। ये बात अगर स्मरण में आ जाए तो आपकी साधना में तीव्रता आएगा, आप भटकेंगे भी नहीं और आपको कभी दुख और परेशानी भी नहीं होगी, क्योंकि स्वीकार का भाव हमको चीज़ों से अलग कर देती है। जिसको भी आप स्वीकार कर देते हैं उससे आप अलग हो जाते हैं। अगर आप चिंता में हो, तनाव में हो, डिप्रेशन में हो, तो अगर आप उसको भी स्वीकार कर दो, आप ये कह दो कि ठीक है मैं चिंता में हूँ तो हूँ और इसमें मैं कुछ कर नहीं सकता और इसका मैं करता भी नहीं, तो स्वीकार करने के अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो आप स्वीकार कर देंगे चिंता को भी, फिर वो चिंता चिंता होगी नहीं, क्योंकि चिंता विरोध के कारण पैदा होती है। इस बात को आप अच्छे से समझ लें। आपको जो भी दुख, तनाव, बंधन का अनुभव होता है वो सब विरोध के कारण ही होता है। अगर आप विरोध ना करो तो कोई भी चीज़ आप पर हावी हो नहीं सकती, कोई भी दुख आपको छू नहीं सकता। जैसे आपको कुछ असफलता हो गया, और असफलता तो होगा ही लगातार, तो उस असफलता को आप, आप अगर एक्सेप्ट कर नहीं पाएंगे, उसका विरोध करेंगे, क्यों हुआ, नहीं होना था, ऐसा आप कहेंगे, तो वो बात आपको प्रभावित करने लगेगी और आप और दुखी होने लगेंगे। मगर आप उनको एक्सेप्ट कर लोगे, ठीक है कोई बात नहीं, ये हुआ तो हुआ, तो वो बात आपको प्रभावित नहीं करेगी। जैसे आप एग्ज़ाम में फेल हो गए, अगर आप विरोध करेंगे मैं फेल क्यों हुआ, मुझे तो फर्स्ट होना था और लोगों के सामने मैं कैसे अपना चेहरा दिखाऊं, जितना आप विरोध करोगे उतना आप पीड़ित होते जाएंगे और यहाँ तक पीड़ित हो सकते हैं कि आपको सुसाइड करना आवश्यक हो जाता है। और बहुत लोग होते हैं जो एग्ज़ाम में फेल होने के कारण सुसाइड कर देते हैं, जो प्यार में धोखा पाने के कारण सुसाइड कर देते हैं, जो किसी व्यवसाय में असफल होने के कारण सुसाइड कर देते हैं। ये विरोध के कारण ही लोग यहाँ तक पहुँचते हैं। मगर आप इस इन असफलताओं को विरोध नहीं भी कर सकते। जैसे आप एग्ज़ाम में फेल हो गए, आपने ये कह दिया कोई बात नहीं, फेल हो गया तो हो गया, और पास होना केवल एक ही ये ज़िंदगी तो नहीं होती। आप इसीलिए तो पैदा नहीं हुए होते कि आपको पास होना है। और ज़िंदगी बहुत भरी पड़ी हुई है और बहुत सेक्टर है, आप अनेक सेक्टर में सेक्टर में जा सकते हैं, आप दूसरी बार भी प्रयास करके सफल हो सकते हैं। आपने किसी लड़का और लड़के लड़के से धोखा पा लिया, आप विरोध करने लगेंगे, मगर आप स्वीकार भी कर सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं ठीक है, इस इसके साथ मेरा पीछा छूट गया, अगर ये धोखा देता देती अभी तो ये धोखेबाज ही थी और धोखेबाज के साथ रहना मुझे अच्छा नहीं होता था, तो इसलिए ये जल्दी ही मुझे छोड़ के चली गई। उसने मुझे बहुत बड़ी कृपा की, वो बाद में भी मुझे और विश्वास में डाल के शादी करके भी धोखा दे सकती थी, तो उससे ज़्यादा मुझे चोट पहुंचता था। और एक धोखेबाज के साथ रहने से अलग होना ही अच्छा है। तो इस तरह से भी आप व्याख्या कर सकते हैं। तो आपकी व्याख्या क्या है उससे फ़र्क पड़ता है, घटना क्या घटी है उससे फ़र्क नहीं पड़ता। और कोई भी घटना ऐसी होती नहीं जिसके कारण आप दुखी हो सकते हैं, कोई भी ऐसी घटना नहीं होती। मगर आप किस तरह व्याख्या करते हैं, दो ही व्याख्या हो, होगी, एक विरोध की व्याख्या होगी और एक स्वीकार की व्याख्या होगी। विरोध की व्याख्या होगी तो आप बढ़ते जाएंगे और वो आप पर हावी होता जाएगा वो घटना, और आपको इतना दुख हो सकता है कि मैंने कहा आप सुसाइड भी करना पड़ सकता है। स्वीकार की व्याख्या करेंगे तो वो बात आपको छुएगी नहीं, आप उससे अलग हो जाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। वही घटना आपको मिटा भी सकती है, वही घटना आपको आगे ले भी जा सकती है। आपको किसने धोखा दे दिया तो आप एकदम से अपने को संभालने लगे और जीवन को अच्छा बनाने लगे। और बहुत सारे ऐसे होते हैं जिन्होंने ऐसी घटनाओं के कारण पाठ सीखा और बड़े ऊंचे ऊंचे शिखर पर वो पहुंच गए। तो व्याख्या ही मूलभूत बात होती है।
ऐसे आप ध्यान करते हैं, बहुत सारे मित्र हैं जो कहते हैं मुझे ध्यान क्यों नहीं लगता, अभी तक मुझे ध्यान नहीं लगा और कब मुझे ध्यान लगेगा। तो ये जो आप कहते हैं, ये जो व्याख्या है विरोध की व्याख्या, इस तरह व्याख्या करेंगे तो आपको ध्यान कभी लगेगा नहीं। ध्यान ना लगने के कारण, विरोध के कारण आपको ध्यान तो लगेगा नहीं, आपको दुख, तनाव, छटपटी, अशांति, ये चीज़ें अनुभव में आने लगेंगी। इसलिए जो लोग ध्यानी होते हैं ना, वो और ज़्यादा चिंतित दिखाई पड़ते हैं। आप देखिए ना, अध्यात्म के रास्ते पर जो चलने वाले लोग हैं, जो सन्यासी बन के बैठे हैं, बाबा जी बन के बैठे हैं या साधु बन के बैठे हैं, वो कितना दुख में होते हैं। छोटी-छोटी बातों पर वो उनके भीतर कितना क्रोध पैदा हो जाता है, है ना? इसका अर्थ यही है, उन्होंने ये बात ठान ली कि उनको ध्यान मिलना ही चाहिए और क्यों नहीं मिला, और वो और ज़्यादा जोर से करने लगेंगे, फिर और ज़्यादा व्रत उपवास करेंगे और ज़्यादा जोर से ध्यान करने लगेंगे और एकदम सन्यासी हो जाएंगे और राख को अपने शरीर में लपेट लेंगे। ये सब विरोध की भावना से ही पैदा होता है। हुआ नहीं उनको, क्यों नहीं हुआ, तो वहाँ तक जा सकते हैं, मगर जितना वो जाएंगे उतना ही उनको मिलेगा नहीं। तो इसी बात को आप इस तरह भी कह सकते हैं, मुझे ध्यान नहीं लगा तो नहीं लगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। कितने सारे लोग हैं इस दुनिया में जिसको ध्यान मिलता नहीं, और मुझे ध्यान मिले भी क्यों, मेरी क्या पात्रता है, और मुझे क्या पता ध्यान नहीं लगना ये भी मेरे विकास की कोई कड़ी हो सकती है, ये भी एक लर्निंग हो सकती है। तो आपने सहज रूप से स्वीकार कर लिया, आपको ध्यान पाना भी नहीं, आपको तो सत्य को जानना है ना, ध्यान को पाना नहीं है, आपको तो शांत होना है ना। तो इस तरह आप लेंगे तो आप शांत हो जाएंगे। जब आप शांत हो जाएंगे तो ध्यान अपने आप ही लगेगा। ध्यान को आप ला नहीं सकते, ध्यान अपने आप आएगा। स्वीकार की भाव, स्वीकार का भाव से ध्यान आता है, ध्यान करने से ध्यान नहीं आता है। तो आपको हुआ नहीं तो उस बात को आप स्वीकार कर दो कि नहीं हुआ तो नहीं हुआ। जब आप स्वीकार कर देंगे फिर आपको हो जाएगा। जैसे आपने स्वीकार कर लिया कि किसी ने धोखा दे दिया आपको तो ठीक है, कोई बात नहीं। आप परीक्षा में फेल हो गए तो स्वीकार कर लिया कि कोई बात नहीं, ऐसा है तो है, हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो आप स्वीकार भाव को निरंतर स्मरण करें। आप कहीं जा रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, कहीं किसी से बात कर रहे हैं, तो आप इस तरह चलें कि जैसे सब कुछ स्वीकार है, आपको कुछ विरोध नहीं है। बाहर कितनी सारी चीज़ हैं वो हैं, आपने उसको बनाया नहीं है। एक पेड़ खड़ा है तो पेड़ खड़ा है, अगर आप विरोध करने लगेंगे कि ये पेड़ क्यों खड़ा है, ये पेड़ यहाँ पर खड़ा नहीं होना चाहिए था, तो फिर दिक्कत शुरू हो गई। फिर तो विरोध इस तरह आपको दिक्कत में डाल देती है। और लोग होते हैं, उनकी प्रवृत्ति ही यही हो गई विरोध करने की। कितने लोग होते हैं ना, आप आपके आसपास के लोग होंगे, वो देखें ना दिन भर विरोध की ही भाषा बोलते हैं। यहाँ ऐसा हो गया, वहाँ ऐसा हो गया, ये नहीं होना चाहिए था, वो नहीं होना चाहिए था, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ, इसने ऐसा क्यों किया। विरोध की भाषा ये समाज के द्वारा आदत बन गई हमारी भी, इसलिए हम जाने अनजाने विरोध करते हैं। और संसार में जीने के लिए शंका आवश्यक होती है। लोगों पर विश्वास करने से हम लूट जाते हैं, इसलिए हम शंका करने के कारण लोगों के विरोध करते जाते हैं। कोई कुछ कहेगा तो उसका हम विरोध करेंगे। तो ये आदत हमारे भीतर घनीभूत होकर बैठ गई। तो अब ऐसी स्थिति आ गई तो जहाँ हम जाएंगे वहीं विरोध करेंगे। चल रहे हैं रास्ते पे, एक जानवर को देख लिया आपने, आप तुरंत ही उसका विरोध कर लेंगे, ये क्यों यहाँ आ गया गाय, रास्ते में गाय को नहीं आना चाहिए था। आपको पता ही नहीं आप क्यों विरोध कर रहे हो, कुछ लेना देना नहीं है। गाय रोड में आ रही है, चल रही है तो चल रही है, उसका विरोध करने से आपको कुछ मिलने वाला भी नहीं है, कुछ लेना देना भी नहीं है। मगर आप भीतर ही भीतर ये सोचेंगे कि ये गाय क्यों आ रहा है यहाँ, ये बकरी क्यों खड़ी है, ये कुत्ता क्यों आया। आसपास देखेंगे, लोगों के घर देखेंगे, बड़े बड़े घर देखेंगे तो मन में विरोध होना शुरू हो जाएगा, इसका इतना बड़ा घर क्यों है, नहीं होना चाहिए था इसका बड़ा घर, ईर्ष्या से भर जाएंगे। कार देखेंगे तो मन मन में कहेंगे इसकी इतनी अच्छी कार, एकदम से विरोध करने लगेंगे। आपको भी पता नहीं कि आप एकदम से विरोध करने लगेंगे। मगर विरोध करना एक मूर्खता होता है, अज्ञान होता है, आप इसको समझें। स्वीकार का भाव ये नहीं है कि आप हार गए, आपके पास कुछ बचा नहीं तो आपने सरेंडर कर दिया और उसको स्वीकारना पड़ा, ऐसा नहीं है। स्वीकार का अर्थ ये है कि आप सत्य को जैसा है वैसा ही देखना चाहते हो, अपने तरफ से व्याख्या नहीं करना चाहते। अगर पेड़ वहाँ पर खड़ा है तो खड़ा है, उसको स्वीकार करेंगे आप, और स्वीकार करने से आप हार नहीं जाओगे, हैं, क्योंकि आपने सत्य को स्वीकार लिया ना, ऐसा है तो है, आपने उसको पैदा नहीं किया, आप उसको मिटाएंगे भी नहीं, आपका कुछ लेना देना ही नहीं उसमें।
धरती है, आकाश है, चांद है, हवा चलती है, लोग होते हैं, जानवर होते हैं, सोसाइटी होती है, ये सब चीज़ें होती हैं। आपने इनको पैदा नहीं किया तो आप अगर इनका विरोध करेंगे तो ये चीज़ें तो आपका विरोध करने से नहीं तो नहीं होगी, आपके कहने से ये चीज़ें बंद तो नहीं होंगी, मगर आप भीतर भीतर विरोध की भावना से आपके भीतर बंधन अनुभव होगा, अज्ञान अनुभव होगा। जितना विरोध आपके भीतर होगा उतना आप अज्ञान में पड़ेंगे, अंधकार में पड़ जाएंगे, आपके भीतर बेहोशी पैदा हो जाएगी। तो बातों को समझना है कि स्वीकार करना है इसलिए कि, इसलिए नहीं कि हम बाध्य हैं, इसलिए कि ये सत्य है, ऐसा है। आपके मन में विचार चल रहे हैं तो विचार चल रहे हैं तो चल रहे हैं, ये उसका स्वभाव है, जैसे बाहर हवा चल रही। मगर आप ऐसा कहने लगेंगे कि मेरे मन में ये विचार क्यों चला, ऐसा नहीं चलना चाहिए था, तो आप ऐसे ही बात कर रहे हैं जैसे बाहर पेड़ क्यों खड़ा है, पेड़ को खड़ा वहाँ नहीं होना था, रास्ते पे गाय क्यों चल रही है, उसको वहाँ नहीं चलना था, इसी तरह ही बात करते हैं। मगर हमको लगता नहीं ये दोनों बात एक ही जैसी होती है। हमको बाहर ये पेड़ क्यों हुआ ये कहना मूर्खतापूर्ण लगती है, मगर मेरे मन में ये विचार क्यों चला, मेरे मन में ये दुख क्यों आया, तो इस तरह का विचार आने को हम कहेंगे नहीं, ये भी मूर्खतापूर्ण बात है। उसको तो हम मानेंगे कि मैंने इसको पैदा किया तो क्यों किया, अगर मैं चाहता तो ये पैदा नहीं भी कर सकता। तो इस तरह हम सोचते हैं, मगर ऐसा है नहीं। आपके मन में जो विचार चलते हैं वो भी ऐसे ही चलते हैं जैसे बाहर पेड़ होते हैं, गाय चल रही होती है, आकाश होता है, चांद होता है। आप कौन हो? आपने अपने विचार को पैदा तो नहीं किया। आपका जो शरीर है वो शरीर भी ऐसा ही एक वस्तु है जैसे पेड़ होता है बाहर, तो आपका शरीर भी हो गया तो हो गया, उसको भी स्वीकार कर लो। मगर आप कहेंगे कि मेरा शरीर ऐसा क्यों हुआ, मैं कुरूप क्यों हो गया, मैं रोगी क्यों हो गया, इस तरह व्याख्या करेंगे तो ये व्याख्या भी ऐसी व्याख्या है जैसे पेड़ क्यों हुआ इस तरह कहने की। मगर हम अपने शरीर के साथ तादात्म्य कर लेते हैं, हम इस शरीर को अपना शरीर मानते हैं ना, यहाँ पर गड़बड़ हो जाती है। अपना मानते हैं तो अच्छा होना चाहिए, फिर दूसरे का है तो बुरा होना चाहिए, अपना है तो अच्छा होना चाहिए। अपनी बीबी है सुंदर होनी चाहिए, दूसरे की बीबी है कुरूप होना चाहिए। अपना धनी है ज़्यादा होना चाहिए, दूसरे का धनी है तो कम होना चाहिए। इस तरह हम सोचते हैं। मगर यहाँ ना हमारा होता है ना दूसरे का होता है। यहाँ जो भी होता है सब अस्तित्व का होता है। आपका शरीर भी, आपका मन भी, ये सब अस्तित्व से पैदा हुआ है। इस सत्य को जानना है। इस सत्य को जानेंगे तो फिर विरोध करने का कोई भी कारण नहीं है। तो आपके भीतर बंधन है तो बंधन को भी स्वीकार कर देंगे ना, है वो ऐसा ही है जैसे पेड़ है।
तो जब आप स्वीकार करेंगे तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगी ना, दिक्कत नहीं होगी तो आप मुक्त हो जाएंगे शरीर से, मन से। और उस मुक्ति और फ्रीडम का जो अनुभव करेंगे उसी को ध्यान कहते हैं, उसी को आत्मा कहते हैं। जो कुछ भी आप उसका नाम दें, स्वीकार की, समग्र स्वीकार की भावना के कारण जो आपको फ्रीडम का अनुभव होता है भीतर से, वही पाने योग्य है, वही अध्यात्म है, वही साक्षी है। मगर मन हमको इसी तरह उलझा देता है, वो पहले विरोध करता है और किसने कहे यदि विरोध करना नहीं तो फिर वो विरोध नहीं करने के लिए विरोध करता है। जैसे आपको किसी ने कहा मन में जो विचार चलते हैं उसका विरोध मत करो, उसको स्वीकार कर लो, तो आपका मन कहेगा हाँ मैं स्वीकार कर लूँगा, ठीक है कोई बात नहीं, मगर स्वीकार करने से होगा कि नहीं होगा। जब होगा कि नहीं होगा कहेंगे तो फिर आपने विरोध कर लिया, फिर बाद में आप कहेंगे कि मैंने स्वीकार कर तो लिया, फिर मुझे क्यों नहीं हुआ। फिर आप ये कहेंगे, तो ये कहेंगे तो आपने स्वीकार किया ही नहीं। अगर आपने पूरा स्वीकार कर लिया तो आप ये कहेंगे नहीं हुआ तो नहीं हुआ, वो भी स्वीकार है, है? आप मांग नहीं करेंगे ना, तो मांग हमको विरोध में ले जाती है। तो इस तरह निरंतर अगर आप स्वीकार भाव को स्मरण करें तो आपके जीवन में धीरे-धीरे ये भावना ज़बरदस्त आएगी और समग्र स्वीकार के कारण आप हर चीज़ से मुक्त हो जाएंगे। स्वीकार हमको उस चीज़ से अलग कर देती है, विरोध हमको उस चीज़ से जोड़ देती है। विरोध करेंगे तो आप उसके साथ चिपक जाएंगे, उसके बंधन में फंस जाएंगे। स्वीकार करेंगे तो आप उससे ऊपर उठ जाएंगे। तो ये मूलभूत सूत्र है। तो नए मित्र को कुछ सूचना देना चाहता हूँ, इस तरह की कुछ guided meditation जो मेरे पास है उनको आप प्राप्त करना चाहते हैं तो व्हाट्सअप मुझे chat कर सकते हैं। व्हाट्सअप पे उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।